नमस्ते। नमस्ते नमस्ते। नमस्ते। हाँ तो आप लोगों की बहुत दिन से एक आ रही थी, इंक्वायरी आ रही थी कि त्यागी सर एक Stock Market के बारे में थोड़ा सा बताओ। देखो, 2013 से Stock Market में काम किया है, लेकिन मैंने कभी इंट्राडे नहीं किया है। और Stock Market से ऐसा भी नहीं कि आप पैसे नहीं कमा सकते, Stock Market से आप पैसे कमा सकते हैं, बहुत पैसे हैं। बस बस आप मेरी पांच बात मान लीजिएगा, ये आप गिन कर मेरी पांच बात मान लीजिएगा। नंबर एक, इंट्राडे ना करें, चाहे आप कितने भी एक्सपर्ट हों, बट इंट्राडे ना करें। शॉर्ट टर्म करें, लॉन्ग टर्म करें, और नंबर चार, मार्केट को पूरा वॉच करें और दो तीन स्टॉक पर ही टारगेट करें। अगर आप सोचोगे कि पचास का आपने वॉच लिस्ट बना लिया, अब आप सोच रहे हो कि पचास के पचास वॉच लिस्ट पे आप पचास में से क्वांटिटी भर लो, वो आपके लिए बिल्कुल गलत होगा। आपको करना क्या है, बस ये सुनो, और जो मैं कह रहा हूँ मेरी ये चीज़ ही मानो, पांच चीज़ करना केवल। कोई भी पांच स्टॉक सेलेक्ट कर लेना, वो हाई वॉल्यूम हो, छोटा वॉल्यूम हो, उसका रेट ज़्यादा हो कम हो, उस वो कोई मैटर नहीं करता है। बस आपको करना क्या है उसमें, सपोज करो आपके पास रिलायंस, टाटा, किसी का स्टॉक का वैसे नाम ले लेना चाहिए मेरे तो, ए टू जेड कोई भी पांच स्टॉक हो सकते हैं, A B C D E F G, कोई भी पांच स्टॉक आपके पास हो सकते हैं। तो इसमें आपको करना क्या है, पांच ही लेने हैं, प्लान करने का है पांचों में। हर महीने थोड़ा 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 कोई से कोई से स्टॉक में, देखो गड्ढे कम होंगे ना, जितने गड्ढे होंगे उतने आपके डूबने के चांसेस रहेंगे। और अगर सिंगल गड्ढा होगा वो जल्दी भर जाएगा, जल्दी खाली हो जाएगा, तो उसका भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो आपके गड्ढे जो होने चाहिए वो गड्ढे पांच होने चाहिए। अब क्या होगा, पांच गड्ढे का फ़ायदा क्या है? पांच गड्ढे का सबसे बड़ा फ़ायदा यह है, सपोज करो आज ए स्टॉक ऊपर गया, बी नीचे गया, सी नीचे गया, डी, कभी पांचों नीचे नहीं जाएंगे और कभी पांचों ऊपर नहीं जाएंगे। तो अब आपकी प्रॉब्लम क्या है, आप कभी इसको भरोगे, कभी इसको भरोगे, कभी इसको भरोगे, नहीं। जो गड्ढा भरने के नज़दीक आ रहा है, बेशक जब भरने के नज़दीक आ रहा है तो वो ऊपर ही जा रहा है। देखो हमेशा जो ऊपर जा रहा है ना, उस गड्ढे को पहले भरो। अगर डूबते गड्ढे को भरो वो जल्दी डुबा देगा आपको, क्योंकि वो पहले से ही डूब रहा है, तो वो क्या डूबने की तरफ ही जा रहा है। डूबने वाले पे कभी काम मत करो, जो ऊपर जा रहा है पहले उसको भरो। अब जब वो भर गया है ऊपर, आपको लग रहा है कि सपोज करो टेन क्वांटिटी है, वो टेन क्वांटिटी से ऊपर निकल गया, अब उसको छोड़ दो। अब दूसरे गड्ढे पर आ जाओ, डूबा हुआ गड्ढा, क्योंकि जब आपका गड्ढा भर गया तो आपको एक ध्यान और रखना है, जब आपका गड्ढा भर गया है, फुल हो गया है, तो फिर उसमें आपको ट्रेडिंग नहीं करना है, क्योंकि हर का एक लिमिट है ना। अब जो ऐसे चल रहा है वो ऐसे ही तो चल, ऐसे ही थोड़ी चलता रहेगा, कभी ऐसे भी तो आएगा ना।
अगर आपको उसमें फिर लेना है तो इसका वॉच करो। और अगर आप शॉर्ट टर्म कर रहे हो तो एक महीना पंद्रह दिन जो भी आपने शॉर्ट टर्म का वो लगाया हुआ उसको पूरा करो। शॉर्ट टर्म को टारगेट आपका एक गोल और टारगेट दोनों सेट होना चाहिए। गोल अगर आपको पाँच परसेंट प्रॉफिट कमा रहे हैं तो पाँच परसेंट प्रॉफिट सेट होना चाहिए। और टारगेट आपका ये है कि आप टारगेट ये है कि आपको तीन महीने के अंदर अंदर सेल करना है, टाइम ड्यूरेशन मतलब। तो टाइम ड्यूरेशन भी आपका सेट ही होना चाहिए। ये नहीं कि वो प्रॉफिट आ रहा है, लॉस आ गया, वो लॉस देखो, लॉस और प्रॉफिट दोनों को कब बेचना है आपको डिसाइड करना है। मार्केट हमेशा आपके अकॉर्डिंग नहीं चलेगी, बहुत बड़ी मार्केट है, पब्लिक के अकॉर्डिंग चलती है। जैसे पब्लिक है इसको चलाना चाहती है वैसे ही ये चलती है। क्योंकि अब इसमें जो स्मार्ट प्लेयर हैं वो ऊपर जाते ही काट देते हैं और हम लोग क्या करते हैं, ऊपर जाते ही खरीद लेते हैं। तो अब होगा क्या, जिसने ऊपर खरीदा वो तो मरेगा ही मरेगा। और स्मार्ट प्लेयर क्या है, यहाँ पे लेंगे, इस नोब पर लेंगे और नीली कैप पे निकाल देंगे। ये देखो, यहाँ पे निकालेंगे, यहाँ पे लेंगे। पाँच स्टॉक का ये फ़ायदा है, अगर आपने पाँच महीने पाँच स्टॉक में ट्रेडिंग करी तो आपको इनकी चाल पता चल जाएगी। और जब इनकी चाल पता चल जाएगी तो आपको ये आइडिया लग जाएगा कि कब बाल्टी खाली करनी है और कब बाल्टी भरनी है। तो थैंक यू वेरी मच. मेरी इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब करें। इसके बाद मैं आपको पाँच स्टॉक के बारे में और बताऊंगा। और ये मेरी गारंटी है, अगर आप मेरी वीडियो देखते रहे तो एक ना एक दिन मैं आपको करोड़पति ज़रूर बना दूंगा, केवल पाँच स्टॉक से ही। बट करना क्या है, जितना मैं कहूँगा करना उतना ही है। Thank you very much, have a good day.